तो देखिए क्या ही शानदार आर्टिकल इस बार का आया है yojna में। yojna जो है वह SSC, banking और गवर्नमेंट एग्जाम की दृष्टि से तो इम्पोर्टेंट होती है, साथ ही IAS यानी कि यूपीएससी के एग्जाम की दृष्टि से तो बेहद इम्पोर्टेंट हो जाती है पेपर 1 और पेपर 3 में। तो इस बार का जो आर्टिकल है वो है स्वच्छता की अर्थव्यवस्था, यानी कि cleanliness से आप कैसे एक इकोनॉमिकल व्यू उसका कैसा आ सकता है। 360 अप्रोच है। आप देखिए स्वच्छता से कैसे आप इकोनॉमिकली आप रिलेट कर सकते हैं, और दूसरा है एम्पावरमेंट से रिलेटेड सफाई कर्मियों <clears throat> की जो है गरिमा, यानी कि उनको कैसे एम्पावर किया जा सकता है, यहाँ हम जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहला सवाल उठता यह है कि स्वच्छता अर्थव्यवस्था क्या है। तो ये केवल शौचालय बनाना ही नहीं, मैं आपको दिखाता हूँ, स्वच्छता अर्थव्यवस्था केवल शौचालय बनाना ही नहीं है, इसमें पेयजल प्रोवाइड कराना, कूड़ा निपटान यानी कि वेस्ट मैनेजमेंट करना और मशीनीकृत और साथ ही इन सारे डाटा को डिजिटलाइज फॉर्म में रखना भी आता है। और इन सब चीज़ों से आपको पता चलेगा कि जब आप निर्माण करते हैं किसका, शौचालय का या फिर पेयजल पहुंचाने का काम करते हैं, वेस्ट मैनेजमेंट का काम करते हैं, तो आपको इनसे मिलता है क्या, तो वो है रोजगार, एम्प्लॉयमेंट। जी हाँ दोस्तों, एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है इन सारी चीज़ों से, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। शौचालय बनाना है तो ऑब्वियसली आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी। सो यहाँ आप देखिए कि क्या कुछ गवर्नमेंट ने काम किया इसके लिए। तो हाँ, भारत सरकार ने काम किया और भारत सरकार ने 2014 में लॉन्च किया SBM, स्वच्छ भारत मिशन। कब? 2014 में। फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है other exam के लिए भी। 2019 में आइए आप देखें JSM चालू होता है, क्या है, जल शक्ति मंत्रालय 2019 में चालू कर दिया इसको। इसके बाद आप देखेंगे कि स्वच्छता की जो अर्थव्यवस्था यानी स्वच्छता से आपके प्राइवेट उद्योगों को बढ़ावा तो मिलेगा ही। क्यों बढ़ावा मिलेगा? क्योंकि आप शौचालय बनाएंगे, आप टैप वाटर यानी कि जो नल का पानी है आप उसको भी तो पहुंचाना है आपको, तो इसलिए प्राइवेट उद्योग को, नागरिकों का जीवन सुधार होगा इस सब चीज़ों से। और आप यहाँ देखें कि रोजगार बढ़ेगा। अब ये रोजगार जो है ये किस प्रकार का रोजगार होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि जो स्वच्छता कर्मचारी जो अंदर जो मैला ढोना हो गया या फिर जो है साफ सफाई कर्मचारी होते हैं, उनके पास निम्न आय वर्ग वाले होते हैं, कम इनके पास पैसा रहता है। तो ये अगर आप बढ़ावा देते हैं, यानी कि नल का टोटी वोटी लगाना हो गया, टॉयलेट बनाना हो गया और इसका मेंटेनेंस हो गया, इन सब चीज़ों को बढ़ावा देते हैं आप आत्मसम्मान के साथ। फिर से सुनिएगा कि टोटी बनाना हो गया, टॉयलेट बनाना हो गया, या फिर आप कूड़ा करकट निपटान वाला जो काम करते हैं, अगर उसको आप बढ़ावा देते हैं तो आपको उससे एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, वो भी किसको, निम्न आय वर्ग वाले लोग को, जिससे आपका जो समावेशी विकास का कंसेप्ट है ना, तो आप बोलेंगे समावेशी विकास यानी कि इंक्लूसिव ग्रोथ का जो कंसेप्ट है, जो कि SDG यानी कि किसमें, एसडीजी बताइए किसमें, तो डेवलपमेंट गोल जो है हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, वो भी हमारा जो है प्राप्त होगा। तो ये यूएन का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है वो भी प्राप्त होगा। तो यहाँ जो है यही बात बोली जाती है कि आप यहाँ देखें कि निजी सेक्टर को तो फायदा होगा ही, व्यापारिक को भी फायदा होगा, नागरिकों को भी फायदा होगा और रोजगार मुहैया भी होगा। जी हाँ दोस्तों, भाइयों और बहनों, इससे फायदा होगा किसको तो आप जानते हैं। इसीलिए आपने देखिए, अब हमने एक इसके लिए एक हमारा एक टीबीसी यानी कि टॉयलेट बोर्ड कोएलिशन है, उसने रिपोर्ट दी अपनी, उसने बताया कि 32 अरब की अर्थव्यवस्था है थी हमारी, कितने डॉलर में थी, 32 अरब की अर्थव्यवस्था थी हमारी 2017 में। उम्मीद है कि 2021 में हम 62 यानी कि 62, अंग्रेजी में 62 अरब डॉलर आप अरब में पहुंच जाएंगे। आने वाले समय में बहुत ज़्यादा इससे जॉब क्रिएट होगी, तो इससे आपको अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप कैसे जो है वह रिलेट कर रहा है ये क्या, तो अर्थव्यवस्था से आप स्वच्छता तक कैसे पहुंच रहे हैं यहाँ। जी हाँ लेडीज एंड जेंटलमैन, आप आगे बढ़िए कि इस आर्टिकल में आगे ये भी बताया जाता है कि आप देखें कि जब सारा कुछ काम किया गया तो सितंबर 2019 में एक बैठक हुई जो कि यूएन की थी, 74वां अधिवेशन था। उसमें बताया गया कि एसडीजी को प्राप्त करने में तो सहयोग करेगा ही, 2030 तक जो एसडीजी का गोल है ओपन डेफिकेशन फ्री, डेफिकेशन से मुक्ति मिल जाना, ये भी आपका सहयोग होगा। किसमें? 2030 तक। किसका गोल है? एसडीजी का। किसमें अभी बताया? यूएन के 74 अधिवेशन में इन्होंने बताया। 2022 तक तो गवर्नमेंट ने कुछ काम किया। जी हाँ, गवर्नमेंट ने काम किया। 2022 तक न्यू इंडिया का निर्माण हमें करना है। तो हमारी जो अभी की सरकार है, मोदी जी की गवर्नमेंट, वो बोल रहे हैं 2022 तक हम न्यू इंडिया का गवर्नमेंट करेंगे और इसके लिए पहला कदम हमारा जो है स्वच्छ भारत है। तो गवर्नमेंट के हिसाब से तो स्वच्छ भारत है, बाकी स्वच्छता का मिशन तो बहुत पहले से चल रहा है हमारा आज़ादी के बाद से ही, तो वो भले ही छोटे लेवल पर हो, लेकिन गवर्नमेंट ने बताया कि 2022 में तक हमारा जो न्यू इंडिया का मिशन है उसमें स्वच्छ भारत मिशन हमारा पहला कदम है। और इसके लिए 2014 में अगर आप देखें पहला कदम, और इस स्वच्छ भारत के तहत पहला कदम, सॉरी स्वच्छ भारत हमारा क्या है, पहला कदम है, और इस स्वच्छ भारत के तहत पहला कदम उठाया गया था वो था एसबीएम यानी कि स्वच्छ भारत मिशन। 2014 में आप देखें और 2019 में बताया गया कि 2014 में जो था उससे लेकर 2019 तक आप देखेंगे तो 61% की वृद्धि हो चुकी है। किसमें? तो हमारे बताइए किसमें 61% की वृद्धि हो चुकी है हमारे शौचालय में। तो यहाँ शौचालय नहीं लिखा हुआ है, ये टॉयलेट होना चाहिए, ठीक, इस बात को ध्यान रखें कि ये टॉयलेट में वृद्धि हुई है। और साथ ही 5 लाख गांव जो हो गए हैं वो फ्री हो चुके हैं, पूरी तरह से मुक्त हो चुके हैं शौच से। रोजगार भी रोजगार भी इससे विकसित हुआ है। किससे? तो जब हमारा जो कार्यक्रम था 2014 में स्टार्ट हुआ था, और 2014 में जब स्टार्ट होता है उसके बाद से लेकर आप 2019 तक देखेंगे तो इससे रोजगार भी जनरेट हुआ है। और एक बात और ध्यान रखें कि कितना अर्थव्यवस्था तक पहुंचने की उम्मीद है, तो आप बताएंगे 62 अरब जो है, यहाँ देखें 62 अरब 2021 तक पहुंचने की उम्मीद है हमारे स्वच्छता अर्थव्यवस्था को। इसके बाद आप आते हैं कि जब मोदी जी का यानी कि गवर्नमेंट का जब दूसरा कार्यकाल आता है, पहला कार्यकाल में आपने देखा कि किस प्रकार जो है वह शौचालय के ऊपर फोकस किया गया, यानी कि स्वच्छता के ऊपर फोकस किया गया। दूसरे कार्यकाल में आप आएंगे तो पेयजल के ऊपर हमारा फोकस है। तो जो पेयजल है <clears throat> मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ, यहाँ देखिए, पहला शौचालय के ऊपर फोकस था, दूसरा हमारा स्वच्छ पेयजल के ऊपर फोकस है। तो स्वच्छ पेयजल और किसके ऊपर है, कूड़ा निपटान, वेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर हमारा फोकस है। तो वापस आइए, और यहाँ जब दूसरा कार्यकाल आता है तो दूसरा फोकस हमारा पेयजल है, पेयजल पहुंचाना, ड्रिंकिंग वाटर पहुंचाना और सिंगल यूज प्लास्टिक पर कंट्रोल करना, और क्या है तो आपको मतलब वेस्ट मैनेजमेंट करना, इसका मतलब ये हुआ। तो इसी के लिए पेयजल को अच्छा सब तक पहुंचाने के लिए 2019 में जल शक्ति मंत्रालय का गठन किया गया और उसी के जस्ट कुछ महीने बाद जल जीवन मिशन की शुरुआत की गई, और जिसका एम है 2024 तक हर घर जल, हर घर जल 2024 तक। फिर से सुने, 2024 तक हर घर जल पहुंचाना है पाइपलाइन के जरिए जल जीवन मिशन के अंतर्गत। जल मंत्रालय स्थापित 2019 में। तो ये काम करना है हमें, दूसरा फोकस हमारा एरिया है। और ये क्यों करना जरूरी है, क्योंकि 18 करोड़ ग्रामीण परिवार हैं, 18 करोड़ ग्रामीण परिवार हैं, जिसमें 3 करोड़ तक ही ओनली टैप वाटर यानी कि हमारे नल का वाटर हमारा पहुंच है। और इस प्रोग्राम से आपको भी ये भी पता है कि जनरेट होगा क्या, रोजगार। तो आपने देखा कि किस प्रकार से जो है पेयजल से भी रोजगार जनरेट हो रहा है। इसके पहले आपने ये देखा कि किस प्रकार स्वच्छता से जनरेट हो रहा है, यानी कि हमारे जो टॉयलेट्स हो गए और उनका जो है वह मेंटेनेंस हो गया, उस चीज़ में भी जनरेट हो रहा है क्या, तो हमारा रोजगार। तो यहाँ जो है इस पेज में यही लिखा हुआ है कि दूसरा कार्यकाल के बारे में बताया गया, यही चीज़ें जो हमने बात की अभी मैंने, जिसको पॉइंट के रूप में आपको दिखाया था। इसके बाद आप इसमें नेक्स्ट पोर्शन में आइए कि क्या था वो, कि सफाई कर्मचारी की गरिमा, यानी कि जो इस का जो मेन टॉपिक है ना उस पर आएंगे आप। तो सफाई कर्मी की जो गरिमा है उसको कैसे आप बहाल कर सकते हैं, तो उसको बहाल करने के लिए आपको क्या जरूरत पड़ेगी, वो है पहला तो आत्मसम्मान आपको देना, दूसरा कानूनी संरक्षण देना है, न्यूनतम मजदूरी देनी है, काम का सुरक्षित माहौल देना है, पेंशन देना है एंड सो ऑन। तो सर कर्मचारियों का एम्पावरमेंट अगर आपको करना है, यानी कि अगर आपको उठाना है सफाई कर्मचारियों को, तो आपको ये काम करने पड़ेंगे। और इसके लिए जो है वो आपको सबसे पहला किस लेवल पे काम करना पड़ेगा, तो उसके लिए <clears throat> आप बताएंगे कि सबसे पहला जो है गरिमा दिलवाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप देखिए, पहला तो जनता को है जो है कूड़ा वाला ना कहकर, यानी कि कचरा वाला ना कहें आप उनको कभी भी, आप कहें कि सफाई वाला है ये। दूसरा, राजनेता मान्यता प्रदान करे, जैसे मोदी जी ने जो इस बार क्या किया था, पांव धोया था, मतलब गवर्नमेंट के सबसे बड़े जो मुखिया है उन्होंने पांव धोया, तो एक मान्यता प्राप्त हुई, सफाई कर्मचारी को एक आत्मसम्मान और इज्जत मिला। सफाई वाला तो कहना है, कानूनी संरक्षण भी हमें देने प्रदान करेंगे। क्यों? क्योंकि भैया आप बस सम्मान ही देते रहोगे तो उससे कुछ होने, एम्पावरमेंट नहीं होने वाला, कानूनी संरक्षण भी देना पड़ेगा। तो कानूनी संरक्षण <clears throat> दिया गया। कहाँ दिया गया? तो आप बताएंगे कि कैसे दिया गया। तो सरकार ने अभी अभी क्या किया है, यहां मैं आपको दिखाता हूं, एक मिनट, यहां देखिएगा इस तरफ कि ये जो ज़्यादातर सफाई कर्मचारी होते हैं, जैसा आप जानते हैं, शौचालय पर काम करने वाले, सीवर या लाइन और सेप्टिक टैंकों पर काम करने वाले होते हैं, हाथ से मैला ढोने वाले उठाने भी होते हैं, मैला ढोने वाले भी होते हैं। तो इनके पुनर्वास, देखिए, नियोजन पर प्रतिबंध तथा उनका पुनर्वास अधिनियम, नियोजन पर प्रतिबंध और उनका पुनर्वास यानी रिहेबिलिटेशन, और नियोजन यानी कि एम्प्लॉयमेंट पर प्रतिबंध लगाना, ठीक। तो नियोजन पर प्रतिबंध और रिहेबिलिटेशन अधिनियम 2013 में ही पारित हो गया था ये। जी हाँ भाई और बहनों, लेडीज एंड जेंटलमैन, 2013 में पारित हो गया था क्या? तो नियोजन पर प्रतिबंध और पुनर्वास अधिनियम 6 दिसंबर 2013 को लागू भी हो गया है ये। तो ये अधिनियम लागू भी हो गया, पारित भी हो गया। बताइए, हमको पता ही नहीं चला ये लागू हो गया, चालू हो गया। तो इसी के तहत जो है ना, आप देखेंगे कि जब ये लागू हो जाता है तो इसी के तहत आपको अस्वच्छ शौचालय से समाप्त करना जैसी बातें की जाती है। यहाँ पास आइए, ये जो है यहाँ अस्वच्छ शौचालयों को समाप्त करना, अस्वच्छ शौचालयों को समाप्त करना, और क्या है मैं आपको बताता हूँ, अस्वच्छ शौचालय को समाप्त करना। यहाँ देखिए, अस्वच्छ शौचालय को समाप्त करना, हाथ से मैला ढोना जैसे सब वाले सफाई कर्मी के रूप में काम, हाथ से मैला ढोने वाले सफाई कर्मी के रूप में काम रखने और सीवर या सेप्टिक के हाथों की खतरनाक सफाई पर पाबंदी लगाना जैसे काम रखे गए हैं। किसमें? तो हमारे जो अधिनियम है उसके अंतर्गत बातें की गई है इसमें। एक तो समाप्त करना है हमें जो गंदे शौचालय हैं उनको समाप्त करने का मतलब ये नहीं कि तोड़ फोड़ देना है, उसको हमें क्या करना है, मरम्मत करनी है उसकी, ठीक, उसको रिपेयर करना है अस्वच्छ शौचालय को। दूसरा काम क्या करना है, हाथ से मैला ढोने वाले जो सफाई कर्मचारी है, खतरनाक सफाई, यहाँ पर फोकस पॉइंट है आपका, एकदम इस बात पे ध्यान दीजिएगा, खतरनाक सफाई पर पाबंदी लगाना है। मतलब सफाई तो आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप उतार दे रहे हैं डायरेक्ट जो है सीवर पर किसी भी व्यक्ति को। देखा होगा आपने बहुत सारे सीवर्स के ऊपर जैसे ही उतरता है आदमी और जैसे ही उसको गैस लगती है वो मर जाता है। हर महीने लगभग ये न्यूज़ आपको आती ही है, हमेशा जो है हर हिंदी अखबारों चाहे इंग्लिश अखबारों ये कवर करता है। तो खतरनाक सफाई पर पाबंदी लगाया गया इस पे। साथ ही देश में हाथ से जो मैला ढोने वाले हैं उनका क्या किया गया है, सर्वे किया गया और उनको रिहेबिलिटेट करना, इसमें काम किया गया। तो रिहेबिलिटेट करवा देना आपको। दूसरा, खतरनाक कर्मचारी, खतरनाक जो उतरते हैं, खतरनाक काम करते हैं, सफाई करते हैं, उसको आपने ख़त्म कर देना है और रिपेयर करना है किस चीज़ का, तो अस्वच्छ शौचालय का। तो आप देखिए किस अधिनियम से पता चलता है, ये जो अधिनियम है इससे तीन बातें हमको पता चल जाती है। कौन सा अधिनियम, तो वो था नियोजन पर प्रतिबंध और उनका पुनर्वास अधिनियम 2013। ये अधिनियम बताता है तीन चीजें। इस अधिनियम के जो चीजें उसके अंतर्गत आपको रिपेयर करना है, दूसरा खतरनाक सफाई पर पाबंदी लगाना है, तीसरा जो है पुनर्वास करना है यानी कि रिहेबिलिटेट करना है। और अगर आपने गड़बड़ किया यानी कि आप इसका उल्लंघन करते हैं तो आपको हो जाएगी क्या, 2 साल की कैद। तो ये बहुत ही ज़्यादा इस प्रकार जो है वह अच्छा काम आप देखते हैं, ये बहुत शानदार अधिनियम है और इस अधिनियम से आप जो है एम्पावरमेंट तो कम से कम ला सकते हैं। तो क्या सवाल उठता है कि क्या कानून से ही एम्पावरमेंट आ जाएगा, क्या सम्मान दे देंगे एम्पावरमेंट आ जाएगा? तो आपको थोड़ा पैसा कौड़ी भी तो देना पड़ेगा, तो पैसा कौड़ी दिया गया तो वो क्या है, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम इसके लिए है। तो श्रम रोजगार मंत्रालय ने मजदूरी विधेयक संहिता यानी कि लेबर बिल कोड 2019 बनाई है। फिर से सुनिएगा, लेबर बिल कोड 2019 बनाई है, जिसमें तो ये भी एक जो है 2019 बनवाई गई है, जिसमें राष्ट्रपति ने मुहर भी लगा दी और जो है इसमें कहा गया है कि कठिन हालात में जो काम करते हैं जो मजदूरों को अधिक मजदूरी के रूप में राहत, यानी कि अधिक मजदूरी दी जाएगी उनको। तो ये बहुत शानदार काम है। मजदूरी तो दी जाती थी पहले भी, लेकिन अब अधिक मजदूरी दी जाएगी। और मजदूरी आपको देना है, साथ में आपको ये भी ध्यान रखना है कि भैया SDG का एक गोल है जिसमें कि स्त्री पुरुष के बीच में भेदभाव नहीं कर सकता है, मैन और वुमेन के बीच में भेदभाव नहीं किया जाता है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता है। और इसीलिए यहाँ इस बात का ध्यान रखा गया है कि मनाही है स्त्री पुरुष को एम्प्लॉयमेंट में, यानी कि अगर एम्प्लॉयमेंट में स्त्री और पुरुष को जो है वो भेदभाव नहीं कर सकते, और साथ ही पैसा भी आपको समान देना पड़ेगा इस संहिता में। तीसरे पॉइंट में आई है कि व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य पर काम करने की स्थितियों के बारे में संहिता, एक और संहिता अभी 22 जुलाई 2019 को लाई गई। वो क्या थी? व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य पर काम करने की स्थितियों के बारे में एक संहिता 2019, जो क्या बताती है। इसमें हम लोगों ने क्या किया कि पहले जो था ना बहुत सारे कानून थे इधर उधर बिखरे हुए थे और कोर्ट का सहारा लेके इधर उधर जो है इस पर लूपहोल्स को लेकर जो है वह काम करवा लिया जाता था। तो अभी ये क्या किया है, 13 जो केंद्रीय श्रम अधिनियम, 13 केंद्रीय श्रम अधिनियमों के संबंधित प्रावधानों को एक साथ कर दिया गया। तो लेबर लॉ जो थे ना उनको एक साथ समेकित कर दिया गया है। ये क्लियर नहीं दिख रहा होगा लेकिन मैं आपको कोशिश कर रहा हूं कि दिख जाए। श्रम देखिए, 13 केंद्रीय श्रम अधिनियमों से संबंधित प्रावधान का समामेलन और सरलीकरण कर लिया गया और युक्ति संगत बना दिया गया। किन्हें? तो व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य के में और काम करने की स्थितियों के बारे में संहिता में। तो इस प्रकार देखते हैं कि ये दूसरा एक काम किया जाता है जो कि कोशिश की जा रही है कि किस प्रकार जो है मजदूर यानी कि जो हमारे <clears throat> सफाई कर्मचारी उनको बढ़ाया जाए। तो क्या सवाल उठता है कि आपने क्या दे दिया, कानूनी संरक्षण दे दिया, आपने क्या दे दिया, सम्मान दे दिया, आपने उन्हें पैसा दे दिया, इकोनॉमिकली आपने दे दिया, ठीक। और आपने देखा था कि और क्या किया जा सकता है, तो आपको आवास भी देना है, शिक्षा भी देना है, इनके बच्चों को शिक्षा देनी है, वित्तीय सहायता और कौशल भी तो देना पड़ेगा आने वाले समय में। कौशल क्या दिया जाएगा, तो भैया जो आने वाली मशीन है उसको भी तो चलाना पड़ेगा, क्योंकि सफाई कर्मचारी उतरेगा जब तो उसको आने वाले समय में हमें कोशिश करनी है मशीनों से सफाई हो, तो उसके लिए जो है सही ढंग से सफाई और उसके लिए स्किल की ज़रूरत है, तो ये जो स्किल है वो भी आपको देना पड़ेगा। तो आवास है, इंदिरा गांधी आवास योजना के अंतर्गत नया मकान दिया जाएगा, ये बात है एक बात। और इसके लिए 75,000 पैसा रुपए दिए जाएंगे, ये दूसरी बात। अब तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है जो फोकस करने लायक है, यानी कि सफाई कर्मचारी। देखिए ये जो पार्ट है यूपीएससी पेपर 3 एम्पावरमेंट ऑफ जो वंचित लोग हैं उसमें आता है, other exam में के लिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत सारे फैक्ट भी मिल रहे होंगे आपने देखा। तो यहाँ पर आप फोकस कीजिए कि सफाई कर्मचारी के लिए क्या है, तो आप बताएंगे कि जो अगर सफाई कर्मचारी यानी कि हाथ से मैला ढोने वाला, फिर से सुनिए, हाथ से मैला ढोने वाला अगर वो व्यक्ति है तो वो चाहे गरीबी रेखा के नीचे हो या ना भी हो तो भी उसको आवास मिलना है। किसके अंतर्गत? इंदिरा गांधी आवास योजना के तहत, ठीक। तो यहाँ पास आप फोकस करें, भले ही वह गरीबी रेखा के नीचे के परिवार में शामिल हो या ना हो तो उसको आवास का प्रावधान है, ठीक। और साथ ही एक दूसरी बात आपके लिए जो है बेहद महत्वपूर्ण है, वो ये कि सफाई का काम करने वाले और स्वास्थ्य संबंधी जोखिम, मतलब जोखिम क्या होता है, स्वास्थ्य संबंधी जोखिम। तो सफाई का काम कर रहे हैं वो तो सही है, सफाई और स्वास्थ्य संबंधी जोखिम, जैसे कि आप देखें चमड़ा का काम करने वाले या फिर मरे जानवरों की खाल उतारने वाले, ठीक, इन्हें इनके बच्चों को आपको क्या देना है, मैट्रिक पूर्व छात्रवृत्ति यानी स्कॉलर देना है, तो एक सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय की योजना के तहत है ये कि मैट्रिक पूर्व जो है छात्रवृत्ति आपको देनी पड़ेगी, तब ये जो है काफी कुछ एम्पावरमेंट हो पाएगा किसका, सफाई कर्मचारी का। तो यहाँ पास आप देखते हैं कि आवास दे दिया आपने, शिक्षा और वित्तीय सहायता भी दे दी। तो अब सवाल उठता है कि क्या एम्पावरमेंट पूरा हो गया? तो हम बोलेंगे नहीं, क्योंकि कुछ एक बात बच गई है और वो है ये आयुष्मान योजना के तहत जो है आपको क्या देना है, सफाई कर्मचारियों को स्वास्थ्य सुविधा भी प्रोवाइड करानी है। और प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसे हम कहते हैं आयुष्मान भारत आयुष्मान योजना, उसके तहत जो है, जो कि 2018 में शुरू की गई थी, जिसमें सफाई कर्मचारियों की भलाई और उनकी गरिमा बहाल करने का जबरदस्त क्षमता भी है, और उसी के अंतर्गत जो है हर परिवार को स्वास्थ्य की सुविधा दिलवाई गई है। इसमें सालाना 5 लाख रुपए का प्रावधान है, आपको पता ही है जैसा कि। तो ये काम किया गया है आयुष्मान भारत योजना के तहत हर परिवार। और इसमें एक बात ध्यान में आप ये रखिएगा कि इसमें ऐसा कोई भी वो नहीं है कि आप परिवार में जो है 5 सदस्य हो 10 सदस्य हो, ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। तो किसी भी परिवार में कितने भी सदस्य हो ये उनको कवर करता है। तो इसी के साथ ही हम आ जाते हैं एक अंतिम पड़ाव में, वो ये कि जब आपने देखा कि किस प्रकार जो है वह आप सफाई कर्मचारियों को आत्मसम्मान दिलवाते हैं, पॉलिटिकली आपको देना पड़ेगा ये। पॉलिटिकली आपने देखा किस प्रकार दिया गया कि मोदी जी ने किया, साथ ही जो है कई बार अदर मिनिस्टर भी जो है वह आत्मसम्मान के लिए काम कर रहे हैं। सफाई वाला कहें ना कि कूड़ा वाला कहें। कानूनी संरक्षण दिया गया। कानूनी संरक्षण के तहत आपको ध्यान होगा कि हमने बात की थी कौन से अधिनियम की, तो वो था हमारा नियोजन पर प्रतिबंध और उनका पुनर्वास अधिनियम 2013। तो नियोजन पर प्रतिबंध और पुनर्वास अधिनियम 2013 देखा आपने, 6 दिसंबर 2013 से जो लागू हुआ था, उसमें आपने 3 बातें देखी थी और साथ ही कानूनी संरक्षण तो दिया गया, साथ ही आपको न्यूनतम मजदूरी वाला जो एक श्रम रोजगार मंत्रालय ने चालू किया मजदूरी विधेयक संहिता, यानी कि लेबर बिल कोड 2019 हमने चालू की थी। तो लेबर बिल कोड जो है वह 2019 जो कि कठिन हालात में मजदूरी को ज़्यादा बढ़ावा देता है, साथ ही मेन और वुमेन में जो है वह डिस्क्रिमिनेशन नहीं करता है, काम का सुरक्षित माहौल देता है। पेंशन आपको दे देना है। पेंशन के बारे में हमारी बात नहीं हुई थी और वो है श्रम योगी मानधन योजना, तो वो यहाँ है। आप ये देखें कि श्रम योगी मानधन योजना 2019 है, जिसमें अनऑर्गेनाइज सेक्टर को ये कवर करता है, स्वच्छता कर्मचारी भी इसको लाभ मिलेगा। और इसमें क्या है तो 60 साल के बाद या 60 साल का हो जाने पर आपको 3000 रुपये प्रति माह। फिर से सुने क्या है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर जिसमें कि कमजोर वर्ग, अनऑर्गेनाइज सेक्टर को ये मिलता है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर की जो है पीएम श्रमयोगी मानधन योजना यानी पेंशन मिलती है, स्वच्छता कर्मचारी भी आते हैं और इसमें 3000 रुपये प्रति माह।
प्रति माह, प्रति माह यानी पर मंथ आपको मिलेगा 3000। तो ये श्रम योगी मानधन योजना। तो इस प्रकार आप देखते हैं कि किस प्रकार आपने क्या किया, उसको मजदूरी दे दी, सुरक्षित माहौल दे दिया, पेंशन भी दे दिया, बच्चों को स्कॉलर भी दे दी। स्कॉलर आपने किसके तहत दिया था? तो <clears throat> आवास, शिक्षा और वित्तीय सहायता कौशल योजना वाला जो हमने पोर्शन पढ़ा उसमें आपने देखा। स्वास्थ्य देखा, स्वास्थ्य सुविधा दे दी, किसने दिया? आयुष्मान भारत के तहत दे दिया। आवास योजना दे दी, किसके तहत दे दी? इंदिरा आवास योजना के तहत, बिना कोई डिस्क्रिमिनेशन, चाहे वो बीपीएल हो बीपीएल ना हो तो भी जो है उसको आवास मिल जाना है। तो इस प्रकार सफाई कर्मचारी का एम्पावरमेंट होता है। तो आपने देखा किस प्रकार जो है वह दूसरे कार्यकाल में हमारा फोकस क्या है, प्राथमिक नल के ऊपर है, नल का पानी पहुंचाना है। और इसके लिए हमने मिशन भी चालू किया है। वो कौन सा मिशन है? जल जीवन मिशन, पाइपलाइन पहुंचाना 2024 तक। फिर आप देखा कि 2000 ये जो हमारा दूसरा फोकस था उसके पहले आपने देखा स्वच्छ भारत मिशन, और स्वच्छ भारत मिशन से कैसे रोजगार क्रिएट हुआ, और साथ ही आपने देखा कि कितना रोजगार जो हमें मिलने वाला है आने वाले समय में, तो 32 अरब 62 अरब अमेरिकी डॉलर का, कितना 2021 तक। तो इस प्रकार आप देखते हैं अंतिम पड़ाव में हम पहुंचते हैं, और जो है आपको अंतिम पड़ाव में हम ये बता दें कि ये जो है क्या कुछ किया जा सकता है आगे आने वाले अंतिम समय में। तो उसके लिए आपको सबसे पहले यह ध्यान रखना है कि इंडिया को स्वच्छ बनाने का लक्ष्य जितना महत्वपूर्ण है, बहुत शानदार सेंटेंस है ये, मुझे बहुत अच्छा लगा इसलिए मैंने हाईलाइट किया इसे, कि इंडिया को स्वच्छ बनाने का लक्ष्य जितना महत्वपूर्ण है उतना ही महत्वपूर्ण है जितना भारत को साफ सुथरा बनाने का। तो इंडिया को स्वच्छ बनाने का लक्ष्य उतना ही महत्वपूर्ण है जितना भारत को स्वच्छ बनाने का, ये बात। और आप आखिर क्या करना चाहेंगे, क्या कर सकते हैं? तो हमने जो शौचालय बनाया उसका मेंटेनेंस करना है, और मेंटेनेंस जो है ये ऐसा ना हो कि लोग जो है वापस खुले पे शौच करने जाने लग गए, टॉयलेट करने जाने लग गए। इसके लिए हमें निगरानी तंत्र बनाना पड़ेगा, निगरानी प्रणाली बनानी पड़ेगी। किसके तहत? तो आप बताएंगे इसके तहत, ठीक। एक निगरानी प्रणाली एक बात। दूसरी बात आपको देखना है कि कूड़ा करकट से आप संसाधन बना लें, यानी कि कूड़ा करकट लाएं, डंप करने की जगह पर ही आप एक क्या बना लें, संयंत्र लगा दें। संयंत्र जो है यहाँ पास गैस वगैरह प्रोड्यूस करेगा, सीएनजी प्रोड्यूस हो सकती है, बायोगैस प्रोड्यूस हो सकती है, साथ ही आपको एनर्जी तो मिलेगी ही और खाद भी मिलेगी। इससे स्लरी जो निकलेगा तो उस खाद का यूज़ आप वापस कर सकते हैं। इस प्रकार के प्रोडक्ट बनाए जा सकते हैं और संसाधन मतलब जो कूड़ा करकट है उसका संसाधन में उपयोग किया जा सकता है। तो दूसरी बात हो गई ये। तीसरी बात आ जाइए कि मैला ढोने के जो आपको पाबंदी लगाना है तो साथ ही आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करें, जैसे कि दिल्ली गवर्नमेंट कर रही है।
40, 45 लाख का एक जो है वो लेके आई है बड़ा शानदार मशीन, और वो जो है ना सीवर को एकदम क्लीन कर देता है। देखिए महंगा ज़रूर है, लेकिन भाई हमारे देश के नागरिकों से ज़्यादा तो महत्वपूर्ण नहीं है ये, तो इसलिए टेक्नोलॉजी का यूज़ करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, और सस्ती टेक्नोलॉजी अगर हो, भारत खुद बना ले तो बहुत अच्छी बात है। इसके बाद अंतिम में आप ये देखिए कि चौथी जो बात है उसमें ये कि मजदूर संगठन जो है, जितने भी इनके संगठन हैं वो समय समय पर सही मुद्दा उठाए, ना कि राजनीति हो इस बात के ऊपर। तो चार बातें इसमें महत्वपूर्ण हो जाती हैं, आगे की राय यही होनी चाहिए। सो इसको यहीं तक रखते हैं। वैसे इस बार मैं आज काफ़ी ज़्यादा अटका लटका झटका, और हो सकता हो कि कुछ गलत वर्ड बोल दिए हों, तो उसके लिए आप जो है माफ़ी चाहूँगा, और तो कुछ नहीं। तो देखने के लिए धन्यवाद। कोशिश करें शेयर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Thank you so much.